बॉडी या शरीर को ठीक करने के लिए बहुत सारे हॉस्पिटल्स तो मिल जाएंगे, लेकिन क्या मन की शुद्धि के लिए कोई अस्पताल बना है? जी हाँ, दिल्ली में एक संस्थान है। मेरे साथ उसके ट्रस्टी K. C. Jain साहब खुद मौजूद हैं और हमको बताएंगे कि आखिर ये संस्थान क्या है। सर, आपका स्वागत है न्यूज़ नेशन पे। ये आपने इतना बड़ा ये संस्थान बनाया है, लोगों को ठीक कर रहे हैं आप लोग, इसकी तारीफ कर रहे हैं, पूरा समझाइए कि आखिर ये क्या है।
Adhyatm Sadhna Kendra जहाँ पर हम सब लोग खड़े हैं, ये आचार्य तुलसी ने 1965 में प्रेरणा देकर के स्थापित करवाया था। भगवान महावीर के दर्शन पर आधारित ध्यान का ये केंद्र है। बहुत लोग यहाँ इलाज के लिए आते हैं और हम लोग इलाज करते भी हैं, परंतु वास्तव में ये संस्थान शरीर के इलाज के लिए नहीं है, क्योंकि हमारी मान्यता ये है कि शरीर पर दिखाई देने वाली बीमारी वास्तव में मन के विकारों का एक प्रतिबिंब है। A disease being reflected in body is only a manifestation of disorder deep within. तो जैसे ही मन के विकार को दूर करना ठीक करते हैं, वैसे ही शरीर भी स्वस्थ होना शुरू हो जाता है। और मन के विकार को दूर करने का सबसे पावरफुल मीडियम है मेडिटेशन। किसी को हार्ट की बीमारी थी, वो 200 कदम नहीं चल पा रहा था, वो 2 किलोमीटर चलने लग गया है। किसी की डायबिटीज़ ठीक हो रही है, किसी के घुटनों का दर्द ठीक हो रहा है। ये अलग-अलग बीमारियां शरीर की बीमारियों का नाम है, इनके मूल में कहीं ना कहीं मन की बीमारी है। और जैसे ही मन की बीमारी पर हम काम करना ठीक कर, शुरू करते हैं, वैसे ही शरीर की बीमारी भी ठीक शुरू हो जाती है। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ये संभवतः अपने आप में एक ऐसा अनूठा केंद्र है जहाँ पे पांच बातों का संगम है। मेरी दृष्टि में शायद ही कोई दूसरा केंद्र आपको मिलेगा जहाँ ये पांच बातें एक साथ होती हों। आसन, प्राणायाम, ध्यान, मंत्र साधना और प्राकृतिक चिकित्सा। हमारा सोच ये है ही नहीं कि हमें आर्थिक रूप से कितना लाभ हुआ। अब लाभ को गिनने की, फायदे को गिनने के सबके अपने अपने पैमाने हैं। कोई उसको करेंसी में मापता है, कोई उसको स्वास्थ्य में मापता है। तो हम लोग स्वास्थ्य में माप लेते हैं, जितना ज़्यादा स्वास्थ्य लाभ हो गया उतने हम फायदे में आ गए। अब उसको हम करेंसी में ट्रांसलेट करके नहीं देखते।
बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो K. C. Jain साहब ने बताया कि किस तरीके से अपने आप को ठीक करना है। और इस आश्रम या आश्रम कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि आश्रम वो जगह होती है जहाँ पे लोगों को सिद्धियाँ प्राप्त होती हैं और निश्चित तौर पे जो लोग ठीक होकर जा रहे हैं वो किसी सिद्धि से कम नहीं है। वीडियो जर्नलिस्ट कमल किशोर के साथ मोहित दुबे, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।